तो आज के वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि normal petrol और power petrol में क्या फ़र्क होता है। petrol पंप पे गया था, वहाँ पे petrol पंप वाले ने मेरे जो आगे जो गाड़ी था उसको बोला कि petrol ख़त्म हो गया है, ठीक है, और मुझे बोला कि petrol है। तो दोस्तों उसने ऐसा क्यों बोला? normal petrol तो हम तो वो काफ़ी सालों से यूज़ करते हैं, लेकिन अब ये जो power petrol निकला है इसमें क्या फ़र्क होता है? तो एक ऑक्टेन का फ़र्क होता है। अब आपके मन में ये सवाल पैदा होगा कि ये ऑक्टेन किस चीज़ का नाम है। हेलो दोस्तों, welcome to my channel Anam logic. दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि normal petrol और power petrol में क्या फ़र्क होता है, ठीक है। तो दोस्तों मैं एक petrol पंप पे गया था, वहाँ पे petrol पंप वाले ने मेरे जो आगे जो गाड़ी था उसको बोला कि petrol ख़त्म हो गया है, ठीक है, और मुझे बोला कि petrol है। तो दोस्तों उसने ऐसा क्यों बोला? तो दोस्तों इस बात का भी रीज़न मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, तो इस वीडियो को लास्ट तक आप देखना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो भी बंदे को अगर ये कंफ्यूजन होती है कि भाई ये power petrol क्या होता है, normal petrol क्या होता है। normal petrol तो हम तो वो काफ़ी सालों से यूज़ करते हैं, लेकिन अभी ये जो power petrol निकला है इसमें क्या फ़र्क होता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अभी तक आपने मेरे चैनल Anam Logic को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ताकि ऐसी इन्फॉर्मेशन मैं आपको देते रहूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बात आती है सबसे पहले तो normal petrol, उसके बाद power petrol, इन दोनों में फ़र्क क्या होता है। तो देखिए normal petrol जो होता है और power petrol जो होता है, इनमें सिर्फ एक ऑक्टेन का फ़र्क होता है। अब आपके मन में ये सवाल पैदा होगा कि ये ऑक्टेन किस चीज़ का नाम है और ये क्या होता है ऑक्टेन। जैसे कि आपकी गाड़ी है, एक आपका शरीर है, ठीक है, आपको शरीर की तुलना आपकी गाड़ी से करता हूँ और petrol की तुलना मैं आपके खून से करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपका जो शरीर है और उसमें दौड़ने वाला जो खून है वो petrol है और आपका जो शरीर है वो गाड़ी है। तो आपके बदन में जितना अच्छा खून होगा उतने अच्छे आपका शरीर चलेगा, आपका शरीर काम करेगा, आपका माइंड काम करेगा, आपका बदन तंदुरुस्त रहेगा। तो उसी तरीके से आपकी गाड़ी में जितना अच्छा ऑक्टेन होगा, उतनी जितना ज़्यादा ऑक्टेन का मात्रा होगी उतना अच्छा आपकी गाड़ी परफॉर्मेंस देगी, ठीक है। तो जो normal petrol होता है उसके अंदर 87 से लेकर 88 के बीच में तकरीबन या 89 के बीच में तकरीबन ऑक्टेन की मात्रा होती है। और जो power petrol होता है उसके अंदर दोस्तों 91 से लेकर 94 के बीच में ऑक्टेन की मात्रा होती है, ठीक है। तो जिसकी वजह से क्या होता है कि power petrol जो normal petrol से ज़्यादा ऑक्टेन प्रोवाइड करता है, तो गिनने में पाँच छः ऑक्टेन ज़्यादा रहेगा, लेकिन जो परफॉर्मेंस होगी काफ़ी ज़्यादा बेहतर होगी। अगर आपके इंजन को लॉन्ग टाइम के लिए आपको चलाना है तो मैं रिकमेंडेड करूंगा आप power petrol का इस्तेमाल करें, ताकि जिसकी वजह से आपका जो गाड़ी है वो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आपको देने लगे, ठीक है। तो यही होता है, क्योंकि क्या होता है normal petrol में क्या होता है दोस्तों, आपका जो कंप्रेसर है वो ठीक तरीके से अगर काम नहीं करता है, क्योंकि ऑक्टेन की मात्रा कम होती है तो वो कंप्रेस बराबर नहीं करता है, कंप्रेस बराबर नहीं होता है तो जिसकी वजह से वो बार बार नॉक होने लगता है। तो नॉक होने लगते हैं तो इंजन को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, गाड़ी को चलाने में बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। यही अगर ऑक्टेन की मात्रा ज़्यादा होगी तो ज़्यादा मेहनत इंजन को नहीं करने लगेगी और वो power petrol की वजह से उसकी, क्योंकि ऑक्टेन की जो मात्रा है वो 91 से लेकर 94 के बीच में होती है, तो ज़्यादा होने की वजह से वो आपका जो इंजन है वो अच्छा परफॉर्मेंस देगा और गाड़ी भी लॉन्ग टाइम के लिए आपका इंजन ज़्यादा सुरक्षित रहेगा। ठीक है, बस यही दो फ़र्क होता है ये जो normal petrol और power petrol में। इसके अंदर ऑक्टेन का फ़र्क होता है और किसी चीज़ का फ़र्क नहीं होता है। जैसे जिस तरीके से शरीर के लिए खून में अच्छा खून रहेगा तो हमारा शरीर तंदुरुस्त रहेगा और ख़राब खून रहेगा तो हम बीमारियाँ ख़राब हो जाएगी। ठीक है, इसी तरह गाड़ी का भी यही हाल है, अगर उसमें ऑक्टेन की मात्रा अच्छी रहेगी तो वो आपकी गाड़ी भी ज़्यादा देर ज़्यादा देर और कई सालों तक अच्छी चलेगी और कितना उसका इंजन परफॉर्मेंस भी अच्छा रहेगा। अब मेरे साथ में वो आदमी ने इसके लिए बोला था क्योंकि वो जगह पे जो पावर स्टेशन, मतलब कि जो petrol पंप स्टेशन था, वहाँ पे पावर वाला petrol जो था वो मतलब कि ख़त्म हो गया था और normal petrol था। तो इसके लिए मुझे वहाँ पे समझ में आया कि भाई ये मतलब एक्चुअल में क्या फ़र्क है। तो उसलिए मैंने ये वीडियो बनाने का उसे आ, मैंने इसके ऊपर रिसर्च किया, गूगल के ऊपर गया, मुझे पता चला, तब जाके मैं आपके सामने ये वीडियो रख रहा हूँ। अगर वो उस उस समय अगर वो बोलता नहीं, वो petrol पंप वाला बोलता नहीं कि भाई petrol ख़त्म हो गया और मुझे petrol है बोलता, तो मैं वो कंफ्यूज में नहीं लाता और ये वीडियो आज आपके सामने नहीं बनता। बस यही फ़र्क था और कुछ नहीं था। ठीक है, तो अभी मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि normal petrol और एक power petrol में क्या फ़र्क होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करूँ कर।